हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम हम स्टार्ट कर रहे हैं financialaccounting, जो कि फ़र्स्ट semester का है, फ़र्स्ट semester का सब्जेक्ट है और ये bcom program and bcom honours दोनों के लिए सेम है, ठीक है। और ये हमारा किसके, कौन से सिलेबस, हमारे न्यू सिलेबस के अकॉर्डिंग हम पढ़ेंगे, ठीक है। तो इसमें हमारे न्यू, न्यू सिलेबस में हमारे चैप्टर्स हैं, हमारे फाइव यूनिट्स हैं। फर्स्ट यूनिट से हमारी जो थ्योरी, थ्योरीज होती हैं, बेसिक्स हम पढ़ के भी आए हैं ट्वेल्थ तक। तो accounting की थ्योरी जो हमारी है, कन्वेंशन, कॉन्सेप्ट, स्टैंडर्ड्स, प्रोसेस, ये सारी हैं। फिर सेकेंड यूनिट में हमारा इन्वेंट्री रिलेटेड है कि इन्वेंट्री की मैनेजमेंट कैसे करते हैं वो है, ठीक है। फिर थर्ड यूनिट है हमारा सोल प्रोप्राइटरशिप एंड एनपीओ के financial statements and final accounts बनाना। फिर यूनिट फोर हमारा ब्रांचेस एंड डिपार्टमेंट्स के फाइनेंस accounting करना, ठीक है। फिर हमारा फिफ्थ यूनिट है कंप्यूटराइज्ड accounting सिस्टम, ठीक है। तो आप ट्वेल्थ तक पढ़ के आए हो, unit one, unit three and unit five के कुछ बेसिक्स पढ़े हैं हमने ट्वेल्थ तक, ठीक है। तो हम सबसे पहले यहाँ पे करेंगे यूनिट वन करेंगे एंड then ये हम यूनिट थ्री करेंगे। और ये थोड़ा हम थोड़ा फास्ट में करेंगे क्योंकि आप लोगों ने पढ़ रखा है पहले से, तो हम थोड़ा इसको जल्दी जल्दी करेंगे क्योंकि जैसे पता है हमें कि हमारे जो एग्ज़ाम्स हैं हमारे लास्ट फेब में या फिर मार्च मार्च के फर्स्ट वीक में, लास्ट फेब में ही है, ट्वेंटी सेवन से स्टार्ट है हमारे शायद। तो इसलिए हम unit one and unit three हम जल्दी जल्दी करेंगे। Then उसके बाद हम यूनिट टू करेंगे जो कि वो भी थोड़ा इजी है, कुछ ज़्यादा उसमें है नहीं। यूनिट फोर भी इजी है, ठीक है। पहले फर्स्ट हम यूनिट वन करेंगे, यूनिट थ्री करेंगे, देन यूनिट टू करेंगे एंड देन यूनिट फोर करेंगे। देन उसके बाद यूनिट फाइव जो है वो मैं यहाँ पे नहीं करवाऊंगी, वो आप यूट्यूब में बहुत सारी वीडियोस होंगी। आप इसमें क्या है कि आपको Tally Prime, Tally E R P nine, हमारे सिलेबस में जो है वो टैली ई आर पी नाइन है, तो उसके आपको उसका आ, समझाएंगे। बहुत से लोगों ने कर भी रखा होगा ये कोर्स, और जिन्होंने नहीं किया वो आप यूट्यूब पे वीडियोस देख लेंगे ना, बहुत सारी हैं। अगर आप बोलोगे तो मैं रिकमेंड भी कर दूंगी थोड़े, तो बहुत सारी वीडियोस हैं वो आप सर्च करके देख लेना यूनिट फोर, यूनिट फाइव का कंप्यूटराइज accounting सिस्टम का। और इसके बेसिक्स तो हम पढ़ ही चुके हैं कि कंप्यूटराइज accounting सिस्टम हमारा क्या होता है, हमारे ट्वेल्थ तक था ये, ठीक है। So now will start.
So definition of accounting, ऐसे ये सारी बेस वाली चीज़ें हैं और ये ज़्यादा इम्पोर्टेंट भी नहीं है, तो हम इसको जल्दी जल्दी कर लेंगे, ठीक है। तो फाइनेंशियल accounting में क्या होता है, हम बुक कीपिंग होती है और financialaccounting होती है। तो बुक कीपिंग हमारा एक पार्ट है financialaccounting का। बुक कीपिंग क्या है कि सिर्फ बिजनेस ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करना सिस्टमेटिक मैनर में, ठीक है। फिर उसके बाद देखो accounting, financialaccounting में क्या होता है कि सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम बिल्स बनती है, हमारी ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड होती है बिल्स में, जो कि इसकी फिर वाउचर्स भी बनते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमारी क्या होती है, फिर उसके बाद हमारी जर्नल एंट्रीज पास होती है। फिर उसके बाद हमारी लेजर्स फॉर्म होती हैं। फिर at the end of the year हमारी ट्रायल बैलेंस बनती है। फिर उसके बाद हमारी इनकम स्टेटमेंट्स बनती है, हमारी trading and P N L account. फिर उसके बाद हमारी फाइनेंशियल फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनती है, हमारी बैलेंस शीट। तो ये हमारी पूरी accounting होती है, financialaccounting होती है, ओके। फिर उसके बाद हमारी double entry principle. Double entry principle में कि हमारा हर एक ट्रांजैक्शन के, हर एक जनरल एंट्री के दो पहलू होते हैं, एक डेबिट और क्रेडिट, ठीक है। फिर उसके बाद कि हमारे कुछ अकाउंट्स बनते हैं और हर बिजनेस में जितने भी अकाउंट्स हैं वो सारे तीन कैटेगरी में आते हैं। पहला personal account, then real account, then nominal account. Personal account क्या होता है, जितने भी हमारे फर्म है, फर्म में हम जिससे भी डील कर रहे हैं, थर्ड पार्टी से, जितने भी हम थर्ड पार्टी से डील कर रहे हैं, वो सारे हमारे पर्सनल अकाउंट में आएंगे कि पर्सन के नेम से बन रहा है अकाउंट, वो हमारा पर्सनल अकाउंट है। और फिर उसके बाद जितने भी बिजनेस के एसेट्स हैं, प्रॉपर्टीज़ हैं, वो सारी हमारी रियल अकाउंट्स में जाएंगी, ओके। फिर उसके बाद हमारा third nominal account. Nominal account में हमारे जितने भी एक्सपेंसेस एंड इनकम्स के सोर्सेज होते हैं, उनके जो अकाउंट बनते हैं वो हमारे नॉमिनल अकाउंट में आते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा कि हमारी क्या है, दो रूल है हमारी accounting में फॉलो करने की, एक ब्रिटिश रूल और एक मॉडर्न रूल। तो मॉडर्न रूल है हमारा debit the receiver and credit the giver, and second rule debit what comes in credit what goes out, and third rule debit all expenses and losses, credit all incomes and gains. फिर उसके बाद हमारा ब्रिटिश रूल है कि लाइबिलिटी एंड कैपिटल अगर इंक्रीज़ हो रही है तो आप क्रेडिट करोगे और डिक्रीज़ हो रही है तो आप डेबिट करोगे। एसेट एंड एक्सपेंसेस अगर इंक्रीज़ हो रही है तो आप डेबिट करोगे, अगर डिक्रीज़ हो रही है तो आप क्रेडिट करोगे। और इनकम्स अगर इंक्रीज़ हो रही है तो आप क्रेडिट करोगे और डिक्रीज़ हो रही है तो आप डेबिट करोगे। ठीक है? फिर उसके बाद functions of accounting. Functions of accounting क्या है कि क्या काम है हमारे accounting का, कि पहला हमें मेंटेन करना है सारे ट्रांजैक्शन को एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में। फिर उसके बाद कम्युनिकेटिंग द फाइनेंशियल रिजल्ट्स, हमारी जो भी फाइनेंशियल रिजल्ट आई है उसको हमें पार्टीज़ तक पहुंचाना है, जो भी हमारे इंटरेस्टेड यूज़र्स होते हैं हमारे accounting इंफॉर्मेशन के, उन तक पहुंचाना है। थर्ड, मीटिंग लीगल नीड्स, कि टैक्सेस पे करने के लिए हमें आ, जो चाहिए होता है हमें इस फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन, हम जब financialaccounting करते हैं तो हमारे पास जो प्रॉफिट होता है तो उससे हमारी इनकम टैक्स हम पे करते हैं उसके मुताबिक। सेल्स टैक्स हम पे करते हैं किससे, हमारी टर्नओवर से रिलेटेड, ठीक है। तो वो सारी चीज़ें हमारी टैक्स पे करने में हेल्प करती है हमारी financialaccounting. फिर उसके बाद प्रोटेक्टिंग बिजनेस एसेट्स, की बिजनेस में जितने भी हमारे एसेट्स हैं वो उनको हम कैसे यूज़ कर रहे हैं, प्रॉपर कंट्रोल हो रहा है कि नहीं, तो ये सारी चीज़ें हम करते हैं financialaccounting के ज़रिए। फिर उसके बाद फिफ्थ हमारा accounting assists the management in tax task of planning control. तो ये हमारे financialaccounting इंफॉर्मेशन जो होती है वो फिर हमारी मैनेजमेंट के लिए काम आती है, ठीक है। फिर उसके बाद स्टीवर्डशिप। स्टीवर्डशिप क्या है कि लिमिटेड कंपनीज जो होती है उसमें क्या होता है कि वो मैनेजमेंट, हमारी जो मैनेजमेंट है, मैनेजर्स हैं, उनको एज ए ट्रस्टी हम अपॉइंट करते हैं और उनको हम फंड्स देते हैं, ठीक है। उनको हम अपने एंटरप्राइजेस की रिसोर्सेज प्रोवाइड कराते हैं, तो उनकी चीज़ों की हेल्प उन, उनके पास रखी है, पर है तो एसेट वो हमारी कंपनी का ना, तो उनको accounting हेल्प करती है ये, मतलब उनकी देखभाल करने में भी हमारी accounting हेल्प करती है उनकी। फिक्सिंग रिस्पॉन्सिबिलिटी, कि अब जब हम, हम पता कर रहे हैं कि प्रॉफिट कितना हो रहा है, किस चीज़ से कितना प्रॉफिट हो रहा है, तो हमारे पास पता होगा कि हर एक डिपार्टमेंट से कितना हमें प्रॉफिट जनरेट हो रहा है। तो जितना ज़्यादा प्रॉफिट होगा तो उस रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ती है, है ना। जैसे जैसे काम बढ़ेगा आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बढ़ेगी। तो ऐसे ही ज-, अगर हमें प्रॉफिट पता होगा डिफरेंट डिपार्टमेंट्स का तो उस पर हम रिस्पॉन्सिबिलिटी पता कर सकते हैं।
फिर उसके बाद एडवांटेजेस ऑफ accounting की क्या हमारी accounting information, accounting करने की हमारी क्या एडवांटेजेस है। असिस्टेंट टू मैनेजमेंट की मैनेजमेंट में हेल्प करती है। रिकॉर्ड्स रेदर देन मेमोरी की हम याद नहीं रख सकते पर वो रिकॉर्ड करके रख सकते हैं, ठीक है। तो बहुत सारे अकाउंट्स होते हैं, बुक्स होते हैं, हम इतने सारे ट्रांजेक्शन हर दिन का तो याद नहीं रख सकता ना, कोई भी पॉसिबल ही नहीं है, तो उसको रिकॉर्ड किया जाता है। फिर उसके बाद इंट्रा पीरियड कंपैरिजन की एक कंपनी का अपने ही एक साल की इंफॉर्मेशन को दूसरे साल की इंफॉर्मेशन से वो कंपेयर कर सकता है। फिर उसके बाद एड इन लीगल मैटर्स की अगर कोई केस हो गया है, किसी ने आपकी बिजनेस पे सू किया है या फिर आपने किसी को सू किया है, तो प्रूफ्स दिखा सकते हैं हम accounting को, एज अ प्रूफ प्रेजेंट कर सकते हैं हम। हेल्प इन ट्रांजे टैक्सेशन मैटर्स की अभी बताया था टैक्स पे करने के लिए हमें इंफॉर्मेशन चाहिए होती है, तो उसमें हम रिकॉर्ड्स दिखा सकते हैं इन रिकॉर्ड के ज़रिए। सेल ऑफ अ बिजनेस कि अगर कोई पार्ट जो ट्रेडर है, चाहे वो कोई भी हो, फर्म हो, कंपनी हो या सोल प्रोप्राइटर हो, अगर वो बिजनेस सेल करना चाहता है तो उसकी जो प्राइस पता चलेगी वो कैसे पता चलेगी, कंपनी के या फर्म के बैलेंस शीट को देख के कि उसके पास कितनी एसेट्स है, कितनी लाइबिलिटीज़ है, उसको देख के वो फिर परचेज प्राइस डिटरमाइन होता है। फिर हमारा है limitations of accounting. Limitations of accounting क्या है? पहला कि वो सिर्फ मनी टर्म्स, मतलब सिर्फ मनी ट्रांजैक्शन वैल्यूज़ हैं हम उसमें लिखते हैं, ठीक है। हम जो नॉन मॉनेटरी इवेंट्स हैं उनको हम रिकॉर्ड नहीं करते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद सेकंड कि हमारी जो फिक्स एसेट्स होती हैं उनको हम रिकॉर्ड किस पे करते हैं, ओरिजिनल कॉस्ट पे, ठीक है। और उसके बाद हमने उसमें जितना खर्चा किया है वो ऐड अप करते हैं, इंस्टॉलेशन कॉस्ट ऐड करते हैं, है ना। फिर उसके बाद आ, हम वो ऐड करते हैं, पर उसमें क्या होता है, हम इन्फ्लेशन या डिफ्लेशन अगर मार्केट में चल रही है तो उसको हम रिप्रेजेंट नहीं करते हैं। तो इससे क्या होता है कि जो मार्केट पे फाइनेंशियल पोजीशन है हमारे बिजनेस की वो डिटरमाइन नहीं हो पाती है। फिर थर्ड पॉइंट है कि एस्टिमेट्स, अच्छा जो बिजनेस accounting इंफॉर्मेशन होती है वो एस्टिमेट्स पे लेके चलते हैं हम, लाइक जैसे कि हम प्रोविजन ऑफ डाउटफुल डेब्ट्स बनाते हैं, हम बहुत सारे प्रोविजंस बनाते हैं और लाइफ ऑफ असेट हम डिटरमाइन करते हैं, एक एस्टिमेट ही तो लेके चलते हैं ना। अब शुरू में ही तो हम नहीं बता सकते ना कितने साल चलेगी, तो एस्टिमेट्स क्या होते हैं, गलत होते हैं, गलत हो जाते हैं, तो इसीलिए रिलायबल नहीं होता हमारा accounting इंफॉर्मेशन पूरा। फिर उसके बाद accounting information can not be used only test of managerial performance on the basis of more profits, कि Accounting information में हम मैनेजमेंट में जब यूज़ करते हैं तो हम ये नहीं बता सकते कि वहाँ पे हम ये नहीं लेके चल सकते कि ज़्यादा प्रॉफिट हुआ है। कभी-कभी प्रॉफिट हमारा कम भी होता है, क्यों? आ, कि एडवर्टीज़मेंट डिप्रिसिएशन की वजह से हमारा प्रॉफिट कम हो जाता है, तो वो हमारा एक्चुअल प्रॉफिट हमारा नहीं होता है वो, ठीक है। एडवर्टीज़मेंट लाइक एडवर्टीज़मेंट में जो कॉस्ट पड़ा है वो देखो, अब एडवर्टीज़मेंट जब हम करते हैं तो हमारे सालों का एक साथ करते हैं ना, तो हम डिटरमाइन नहीं कर सकते कि हमारी इस साल में कितनी पड़ी होगी, तो वो एक्चुअल प्रॉफिट नहीं बता पाता है। Accounting information is not neutral और अनबायस्ड। ये क्या है? हाँ, ये है कि हमारी जो accounting इंफॉर्मेशन है ये अनबायस्ड नहीं है। क्यों बायस्ड क्यों है, क्यों बोल रहा है कि बायस्ड है? क्योंकि वो सिर्फ क्वांटिटी वाली चीज़ों को लेता है, क्वालिटीफुल चीज़ों को नहीं लेता है। लाइक एम्प्लॉयज़ की इंजरीज हो गई, ठीक है, उस पर जो कॉस्ट लगा है वो नहीं कंसिडर करता है, ठीक है। और वाटर एयर पोल्यूशन हमारी जो होती है उनको वो कंसिडर नहीं करता है, वो सिर्फ उन चीज़ों को कंसिडर करता है जो कि हमारे नेचर ऑफ बिजनेस से रिलेटेड हो, ठीक है। फिर accounting like any other discipline has to follow certain principle which in certain case are contradictory. अच्छा, तो ये है कि कभी-कभी क्या होता है कि हम, ये हमारा प्रिंसिपल है, एक कंजर्वेटिव प्रिंसिपल है कि हम क्या करेंगे, कॉस्ट और मार्केट प्राइस में जो भी कम है हमारी वैल्यू करेंट असेट की वैल्यू में, बुक वैल्यू और मार्केट प्राइस की वैल्यू जो हमारी कम है उसको हम कंसिडर करके चलेंगे अपने बुक्स रिकॉर्ड्स में, ठीक है। तो इससे हमारा क्या होता है कि प्रिंसिपल की वजह से हमारी कुछ जो हमारी accounting होती है वो सही नहीं बैठती है फिर, ठीक है। नाउ हमारे accounting इंफॉर्मेशन के यूज़र्स कौन-कौन हैं? तो यूज़र्स में हमारे पहले creditors and short term lenders, उनको हमारा accounting इंफॉर्मेशन चाहिए होता है कि उन्हें ये है कि जो भी हम बिज़नेस हमारी जो भी अमाउंट ले रही है वो क्रेडिट पे, तो उस पर वो इंटरेस्ट पे करेगी और टाइम पे पेमेंट कर देगी उसकी, तो उसके लिए वो उसको accounting इंफॉर्मेशन चाहिए होती है कि हमारी जो बिज़नेस की सॉल्वेंसी और लिक्विडिटी है, पोजीशन क्या है बिजनेस एंटरप्राइज की प्रॉफिट पोजीशन, तो वो पता ना करने के लिए उसको चाहिए होता है। फिर उसके बाद इन्वेस्टर्स इन्वेस्टर्स को हमारी accounting इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है कि उसको डिविडेंड कितना मिलेगा, इंटरेस्ट उसके पैसे लूज़ तो नहीं हो जाएँगे, इसलिए उसे चाहिए होता है कि वो ये मान के चलते हैं कि अगर आपकी इस साल आपकी प्रोस्पेक्टस में इस साल प्रॉफिट इतनी है तो आगे आपकी इम्प्रूवमेंट होगी या फिर नहीं भी होगी तो इतनी तो होगी, ठीक है। फिर उसके बाद लॉन्ग टर्म लेंडर्स कि उन्हें ये होता है कि टाइमली वो इंटरेस्ट पे कर दे और जब ड्यू डेट आए तो उसका प्रिंसिपल जो अमाउंट है वो भी पे कर दे, और अगर वो ना भी पे कर दे तो उसकी जो बिज़नेस में जो एसेट्स हैं वगैरह हैं उस पर कुछ मतलब अगर security as a collateral security given है तो वो सही चीज़ें उसको इसलिए चाहिए होती है। फिर उसके बाद मैनेजमेंट, मैनेजमेंट को हमारी accounting इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है क्योंकि वो डिसीजन ले पाए, किसी भी चीज़ से रिलेटेड डिसीजन अगर उसको लेना है तो उसके रिलेटेड वो डिसीजन ले पाए, इसलिए उसको मैनेजमेंट को हमारी इंफॉर्मेशन चाहिए होती है। एम्प्लॉयज़ को, लेबर्स को हमारी इंफॉर्मेशन चाहिए होती है ताकि जब भी कोई एम्प्लॉयर आता है, न्यू एम्प्लॉय भी अगर आता है तो उसको ये चाहिए होता है कि कितनी सैलरी मिलेगी मुझे, उसके साथ क्या इंसेंटिव्स मिलेंगे मुझे, ठीक है। और फिर उसके बाद एग्जिस्टिंग एम्प्लॉय भी हो तो उसको ये होता है कि बोनस इस साल मिलेगा नहीं मिलेगा, ठीक है। और फैसिलिटीज़ उसको अगर मेडिकल फैसिलिटीज़ मिल रही है, वेलफेयर फैसिलिटीज़ मिल रही है कि नहीं, वो सब उसको इसलिए चाहिए होता है। फिर उसके बाद गवर्नमेंट एंड रेगुलेटरी एजेंसीज, उसको अपने टैक्स चाहिए टाइम से, तो इसीलिए उसे accounting इन्फॉर्मेशन चाहिए होती है। और इंडिविजुअल्स एंड सोसाइटी, तो उनको हमारी कंसर्न बिजनेस एंटरप्राइजेस से, से ये है कि जो हमें, जो हमारी बिजनेस है वो अपना काम तो कर ही रही है, वो तो करेगी, उसको अपने लिए कुछ चाहिए, तो अगर उसके साथ साथ वो सोसाइटी के लिए क्या कर रही है, कुछ अपने जो उसके सोसाइटी सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है उनको पूरा कर रही है कि नहीं कर रही है, वो उसको उससे मतलब है इंडिविजुअल्स एंड सोसाइटी को, ठीक है। Then उसके बाद हमारा role of AI and data analytics in accounting. AI हमारा क्या है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की हम accounting में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कैसे यूज़ कर सकते हैं और मतलब।
इसका क्या इम्पोर्टेंस है? तो देखो, आजकल जैसे सब डिजिटली हो रहा है, सब काम तुरंत चाहिए लोगों को, तो वैसे ही एआई हमने accounting में भी इंट्रोड्यूस करने से क्या होगा कि इससे क्या होगा, जो एआई है वो जल्दी काम करके देगा और इजी करके देगा और एकदम सही, मतलब सही, मोस्टली सही वो करके देगा, ठीक है। जैसे एआई जो कोड्स बनते हैं वो अगर सही हैं तो फिर वो काम भी एकदम सटीक करके हमें देगा, ठीक है। तो ऑटोमेटिक काम होता है जिससे कि टाइम जो है वर्कफोर्स का टाइम जो है वो सेव हो जाता है, eighty percent ninety percent time save हो जाता है। अब हम बैठेंगे, हाथों से रिकॉर्ड करेंगे, फिर उसको करेंगे, फिर जर्नल एंट्री बनाएंगे, फिर लेजर बनाएंगे, ट्रायल बैलेंस बनाएंगे, फिर स्टेटमेंट्स बनाएंगे। तो एक बार क्या होता है कि एक बार हमने डेटा भर दिया, ट्रांजैक्शन भर दिया, एंट्रीज कर दी, फिर उसके बाद सारा काम वो खुद कर लेता है, रिपोर्ट्स वगैरह बना लेता है, लेजर्स बना लेता है, अकाउंट्स बना लेता है, ट्रायल बैलेंस ट्रायल बैलेंस बना लेता है, बैलेंस शीट बना लेता है, वो सारा काम वो खुद कर लेता है, बस एक बार हमें डालना होता है। तो इससे क्या होता है, जल्दी काम हो जाता है और सही काम करके देता है, फोरकास्ट भी कर लेता है कि क्या रिसोर्सेज चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद इनवॉइस प्रोसेसिंग की जल्दी से वो इनवॉइस बना देता है, बिल बना देता है हमें। इनबाउंड लॉजिस्टिक की हमें क्या क्या सामान चाहिए, इन्वेंट्री कौन सी हमारी रिक्वायरमेंट है, वो भी हमें जल्दी से बना देता है वो। फिर प्रोक्योरमेंट की हमें क्या सामान मंगवाना है, क्या पहुंचाना है अपने सामान में, तो वो एक्टिविटीज़ भी जल्दी से वो कर देता है। पेपर वर्क कम लगता है इस पर। ऑडिटेबिलिटी की एवरी ट्रांजेक्शन ऑडिट प्रोसेस मैंने बताया था, ऑडिट प्रोसेस हमारा इजी होता है, एक बार डालना पड़ता है, उसके बाद वो सारा काम कर लेता है। फिर cash flow management, artificial management offer many tools which can help the enterprise to record the cash cash transaction conveniently. तो इजीली हम कैश ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। फिर उसके बाद chatbot a new way of customer care की चैट बॉट्स बॉट्स इंस्टॉल हो जाते हैं, वो हमारी कस्टमर से बात कर लेती है। लाइक हमने बहुत जगह देखा भी है कि बहुत कंपनीज़ के व्हाट्सएप्स होते हैं, तो उसमें तुम उस पर मैसेज करो तो बॉट आंसर देता है। बहुत सारी हर मोस्टली वेबसाइट्स में ऐसा ही होता है।
Then उसके बाद है हमारा ब्रांचेस ऑफ accounting. ये accounting की कितने क्या क्या ब्रांचेस हैं। तो पहला हमारा financialaccounting, इसमें हम फाइनेंस से रिलेटेड हमारी जो भी accounting होती है वो होती है, ठीक है। Management accounting, decision making, management से रिलेटेड जितनी भी accounting होती है वो इसमें होती है। फिर कॉस्ट accounting, हमारे जो कॉस्ट, हमारी जो, ये ज़्यादातर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ में ज़्यादा करी जाती है कि जितने भी हमारी कॉस्ट रिलेटेड है उन सब का ध्यान रखना। टैक्स accounting, ये टैक्स डिपार्टमेंट्स करते हैं, like income tax, sales tax, ये सारी चीज़ें करते हैं। फिर उसके बाद सोशल accounting की हमारी जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं उनको फुलफ़िल करने के लिए जो भी हम uh, कर रहे हैं वो सारी जो accounting होती है वो हमारी social responsibility account, social accounting होती है। इसमें हम सोशल रिपोर्ट्स बनाते हैं और उनको क्रिएट करने में हमें क्या कॉस्ट लग रही है वो सारी चीज़ें, ठीक है। फिर ह्यूमन रिसोर्स accounting कि हमारे पास कितने, कि हमारे जो एम्प्लॉयज़ हैं हमारे पास कितने ह्यूमन रिसोर्सेज हैं, कितने एम्प्लॉयज़ हैं हमारे पास, उनको उनसे रिलेटेड कि उनको हमारी आ, फिर उनको हम उनसे जो हम काम करवा रहे हैं तो उसको हम मनी टर्म्स में दिखाते हैं, ठीक है। उसमें ह्यूमन रिसोर्स accounting में नोशनल नेशनल accounting हमारी पूरे नेशन की जो accounting होती है वो, जो कि हमारे इकोनॉमिस्ट एंड स्टैटिस्टिशियंस करते हैं। फिर उसके बाद basis of accounting, basis of accounting में हमारी क्या होती है, कैश बेसिस होती है, एक्रुअल बेसिस होती है और हाइब्रिड बेसिस होती है। तो कैश बेसिस क्या होती है कि आ, इसमें जब जिस साल में मतलब जब जिस टाइम पे वह एक्सपेंस हो रहा है और जिस टाइम पे वो इनकम हो रही है वो उसी टाइम पे रिकॉर्ड करी जा रही है। ये नहीं देख रहे कि वो है किस ईयर की, ये नहीं देखी है, बट हम जब वो हमें रिसीव हो रही है या फिर जब हम उसको दे रहे हैं, एक्सपेंस कर रहे हैं, तभी हम उसको रिकॉर्ड कर लेते हैं कैश बेसिस में। इससे कैश बेसिस में क्या होता है कि हम ये स्मॉल ट्रेडर्स के लिए सही है, बट जो बिजनेसमैन हैं, बड़े बिजनेसेस हैं, कंपनीज हैं, उनके लिए ज़्यादा यूज़फुल नहीं है, क्योंकि उनकी एक पीरियड में ही सारी ट्रांजैक्शन उसी पीरियड में तो नहीं हो जाती उनकी, ओवर द ईयर चलती रहती है ट्रांजेक्शन, है ना, तो इसलिए। फिर उसके बाद accrual basis of accounting. Accrual basis में ऑफ accounting में हम हर एक पीरियड का, जिस पीरियड में वो एक्सपेंस है, जिस पीरियड का वो इनकम है, उसी पीरियड में हम उसको रिकॉर्ड करेंगे, चाहे वो हमें रिसीप्ट कभी भी हो रही हो या हम उसको पे कभी भी कर रहे हों, पर हम रिकॉर्ड उसी साल पे करेंगे। ये क्या होता है कि इससे हमारा मैचिंग प्रिंसिपल फॉलो होता है कि जिस साल का वो है उसी साल में हम उसको पे कर रहे हैं। पर इससे क्या होता है, कैश फ्लो हम नहीं बता सकते कि हमने कितना कैश फ्लो हुआ है, रियल कैश फ्लो हम नहीं बता सकते। फिर उसके बाद मिक्स्ड और हाइब्रिड बेसिस ऑफ accounting कि हम कैश बेसिस भी चला रहे हैं और एक्रुअल बेसिस भी रिकॉर्ड कर रहे हैं, दोनों ही हम रिकॉर्ड कर रहे हैं। accounting कॉन्सेप्ट, तो accounting कॉन्सेप्ट्स क्या होते हैं? लाइक पहले जो हम accounting करते थे वो हम क्या करते थे, सिर्फ अपने बिजनेस के लिए एक बिजनेसमैन बनाता था, वो ये जानने के लिए कि उसकी क्या प्रॉफिट हो रही है और क्या एसेट्स और लाइबिलिटीज़ हैं उसके पास, उस पर कंट्रोल बनाने के लिए वो बनाता था। पर आजकल क्या होता है, आजकल हम accounting इंफॉर्मेशन प्रिपेयर करते हैं किस लिए, कि हमारे जो यूज़र्स हैं हम उसको इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर सकें, ठीक है। तो अब जब पहले वो सिर्फ अपने लिए बना रहा था तो अपने हिसाब से वो आ, उसको पता है क्या चीज़ है, वो किस हिसाब से क्या चीज़ें वो रिकॉर्ड कर रहा है। पर हम जब आप सबके लिए बना रहे हैं, अपने यूज़र्स को बताने के लिए बना रहे हैं, तो कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं कि अलग हो सकती हैं उनके पर्सपेक्टिव से। तो इसीलिए कुछ प्रिंसिपल्स हैं हमारी, जिसको हम प्रिंसिपल्स, conventions हैं हमारी, कॉन्सेप्ट्स हैं, जिनको हम फॉलो करना होता है, ताकि जो हम यूज़र्स को इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहे हैं वो चीज़ें उनको भी पता हो। तो वो चीज़ें जब वो इन्फॉर्मेशन पढ़ेंगे तो उन कंसेप्ट्स को याद करके, कंसेप्ट्स को ध्यान में रखते हुए पढ़ेंगे। और अगर हम वो फॉलो नहीं कर रहे हैं, उसके अलावा कुछ और फॉलो कर रहे हैं, तो वो हमें मेंशन करना पड़ता है, ठीक है। तो जनरली क्या है, जनरली एक्सेप्टेड accounting प्रिंसिपल्स हैं हमारी, तो वो चीज़ें हम हम हर एक बिजनेस उन चीज़ों को फॉलो करके अपनी accounting इंफॉर्मेशन बनाता है। पर अगर वो उनको फॉलो नहीं कर रहा है तो उसको वो उसको डिस्क्लोज़ करना पड़ता है कि मैं ये नहीं ये चीज़ फॉलो कर रहा हूँ, तो ताकि हमारे जो यूज़र्स हैं उनको पता लग सके पता लग सके कि जो accounting इंफॉर्मेशन है वो उन प्रिंसिपल्स को फॉलो करके नहीं बल्कि अलग प्रिंसिपल्स वो फॉलो करके बना रहा है।
तो पहला हमारा आ, तो हमारी क्या क्या कन्वेंशंस हैं, accounting conventions हैं। पहला है कि गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट, कि कोई भी एक बिजनेसमैन कोई भी एक बिजनेस सेटअप कर रहा है तो वो इस मोटिव से सेटअप करता है कि जो मेरा बिजनेस है वो सालों साल चलेगा, ठीक है। तो अब जब वो सालों साल चलेगा तो हर पूरे लाइफ की accounting तो नहीं करेगा ना वो, तो इसीलिए हम उसको क्या करते हैं, एक शॉर्ट पीरियड में हम उसको तोड़ तोड़ के accounting बनाते हैं उसकी। तो एक फाइनेंशियल ईयर, लाइक जैसे फाइनेंशियल ईयर होता है हमारा, फाइनेंशियल ईयर होता है हमारा thirty first, first April to thirty first March, और कैलेंडर ईयर होता है हमारा first January to thirty first December. तो हर एक एंटरप्राइज एक पीरियड का अपना एक accounting पीरियड बनाती है। क्यों? क्योंकि वो एक गोइंग कंसर्न कॉन्सेप्ट फॉलो कर रही है कि उसका बिजनेस सालों साल चलेगा, तो इसीलिए, ठीक है। लाइक uh, जैसे एडवर्टीजमेंट एक्सपेंसेस होते हैं, कोई हम एसेट परचेज कर रहे हैं तो वो हम किस मॉडल से उसकी जो accounting हम करते हैं कि हम डेप्रिसिएशन चार्ज करते हैं। क्यों? क्योंकि हमारा जो एसेट है, हमारा गोइंग कंसर्न बिजनेस है, तो हम उसका यूज़ भी, उस एसेट का यूज़ भी हम सालों साल करेंगे, तो इसीलिए हम उसको डेप्रिसिएशन पार्ट पार्ट में हम उसको डेप्रिसिएशन करते हैं। और जैसे हमारी डेफर्ड रेवेन्यूज़ होते हैं, एडवर्टीजमेंट हो गई, तो हमारी लाइक कुछ सालों की एडवर्टीजमेंट कुछ सालों तक चलेगी, तो उसको हम पार्ट पार्ट में हम उसको अकाउंट में दिखाते हैं। तो फिर उसके बाद हमारा है business entity concept. Business entity concept इसमें है कि हमारी जो बिजनेस है और जो उसका ओनर है, दोनों की अलग सेपरेट लीगल एंटिटी है। ये हम मान के चलते हैं कि जो प्रोप्राइटर है वो अलग है फर्म से, फर्म वो नहीं है। अगर सोल प्रोप्राइटर भी होता है उसमें भी हमारी वो दोनों बंदे एक ही हैं, पर जब हम accounting करते हैं तो हम उसको अलग मान के चलते हैं, ठीक है। तो accounting में हमारी बिजनेस की अलग एक लीगल एंटिटी है, ये हम मान के चलते हैं, उसको एज अ पर्सन हम ट्रीट करते हैं। फिर उसके बाद मनी मेजरमेंट कॉन्सेप्ट कि जो हमारी मनी टर्म्स में हम accounting करेंगे, जो भी हम accounting उन्हीं रिकॉर्ड, उन ट्रांजैक्शन को रिकॉर्ड करेंगे जो हमारी मनी के टर्म्स में हम कर सकते हैं, ठीक है।
फिर उसके बाद हमारा ड्यूअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट, कि डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट में हमारा है कि अगर कोई फर्म है, जो भी ट्रांजैक्शन हो रही है उसके दो पहलू होंगे हमेशा, एक क्रेडिट और एक डेबिट। लाइक जैसे कि हमने जब हम इलेवेंथ में आए थे तो सबसे पहले थ्योरी मतलब लाइक फिफ्थ चैप्टर था शायद, तो accounting इक्वेशन सीखते थे हम। तो उसमें क्या था कि हम कोई भी ट्रांजैक्शन करें उसके डुअल इफ़ेक्ट होते थे। लाइक अगर तुम कैश इंट्रोड्यूस कर रहे हो एज अ कैपिटल अपने बिजनेस में, तो तुम्हारा क्या बनेगा, एसेट में कैश आइटम बढ़ेगा और लाइबिलिटीज़ में कैपिटल बढ़ेगा। ठीक है, अगर तुम कोई एसेट परचेज कर रहे हो तो उसमें तुम्हारा एसेट में कैश कम होगा और एसेट में जो एसेट परचेज कर रहे हो लाइक प्लांट एंड मशीनरी हमने खरीदी है तो वो बढ़ेगा। ठीक है, तो हर चीज़ के, हर एक ट्रांजैक्शन के डुअल इफेक्ट होते हैं। तो ये हमारा डुअल एस्पेक्ट कॉन्सेप्ट है। फिर उसके बाद, फिर उसके बाद हमारा रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट। तो रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट क्या होता है कि हमारी जो ट्रांजैक्शन है उसकी हिस्टोरिकल रिकॉर्ड के हम accounting कर रहे हैं, तो वो हमारा रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट है। लाइक अगर हमने कोई सेल करी है, ठीक है, पहली डेट तो हम जब कोई सेल होती है तो हमारा एक बायर आया हमारे पास, ठीक है, उसने बोला कि मैं आपसे ये गुड खरीदूँगा, तो तब वहाँ पे खरीदूँगा उसने अग्री कर दिया और हमने भी बेचने के लिए अग्री कर दिया, तो वो अग्रीमेंट टू सेल हो गया। ठीक है, फिर उसके बाद वो दूसरे दिन आया और उसने सामान देखा, फिर आप उसने वो बिल बनवा लिया, पर वो सामान लेके नहीं गया, ना उसने पे करा। ठीक है, फिर उसके बाद वो तीसरे दिन आया और एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते बाद आया और फिर उसमें दिन वो पे करके चला गया और वो सामान ले गया। तो अब इसमें जो है, है कि जो हमने ट्रांजैक्शन की उसको किस दिन पे रिकॉर्ड करेंगे, तो उसको हम रिकॉर्ड करेंगे कब, जब हमारा, जब वो सामान देख के गया और बिल बना के गया, हम उस डे पे रिकॉर्ड करेंगे। हम उस जिस दिन वो सामान लेके गया और पेमेंट करके गया उस दिन पे रिकॉर्ड नहीं करेंगे, क्योंकि देखो अगर हम उस दिन पे रिकॉर्ड करें जब वो सामान लेके गया और पेमेंट करके गया, तो उस दिन पे तो ऑब्वियस सी बात है कि उस सामान की रेट बढ़ गई होगी, क्योंकि वो बहुत टाइम बाद लेके लेने गया था। तो इस चीज़ को हम ना, मतलब उस चीज़ को हम ऐसा ना हो, इसीलिए हम ये लेके चलते हैं कि जब वो थर्ड पार्टी लीगली लायबल हो गई थी पेमेंट करने के लिए, और जिस दिन पे या फिर जिस दिन पे उससे कुछ हमने कंसिडरेशन ले ली, कुछ कंसिडरेशन ले ली उस गुड के बदले, तो उस दिन पे हम उसका प्रॉफिट उसी दिन का हम कंसिडर करेंगे। तो इससे क्या होगा, फ्यूचर इवेंट की हमारी जो इफ़ेक्ट पड़ेगी वो हम इसमें कंसिडर नहीं करते हैं। तो ये हमारा रियलाइजेशन कॉन्सेप्ट है। फिर उस पर कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शन क्या है, in case of hire purchase instalment selling, तो तब हमारी जब एक्चुअली में हमारी, अ, जब लास्ट पेमेंट हो जाती है उसके बाद हम उसको, हम उस टाइम पे हम उसको ट्रांजैक्शन लेते हैं। क्योंकि इसमें क्या होता है कि हमने पहले गुड्स डिलीवर कर दी है, फिर उसके बाद हम इंस्टॉलमेंट में उससे पेमेंट ले रहे हैं, तो जब हम उसकी लास्ट इंस्टॉलमेंट ले रहे हैं तब वो हमारी पेड मानी जाएगी। फिर उसके बाद no full, not full revenue और profits if the contract of sale stipulates after sale of services, कि सेल सर्विसेज होने के बाद अगर वो कॉन्ट्रैक्ट रद्द कर दिया गया है, कि मना कर दिया है कि अब मैं उसको नहीं लूँगा, ज-, लाइक जैसे कि सेल, अ, रिटर्न, सेल रिटर्न्स होती हैं, तो वो सारी चीज़ें जो है वो भी हमारा उसने मना कर दिया है, तो फिर वो तो उसकी ट्रांजेक्शन लेगा ही नहीं ना, ठीक है। अग्रीमेंट होने के बाद उसने उसको, उम, कॉन्ट्रैक्ट को ब्रीच कर दिया है, स्टिपुलेट कर दिया है, तो उसकी रिकॉर्डिंग हम नहीं करेंगे, उसकी रेवेन्यू होगी नहीं। फिर उसके बाद in a business where mere production leads to earning of profit as sale require no effort on the part of manufacturer, profits are assumed to have been realized as when the goods are manufactured, not when they are actually sold. तो ये हमारी है कि, अ, कोई ऐसी हमने प्रोडक्शन कर दी है जिसकी में हमें सेल्स की करने की ज़रूरत नहीं है, हम ये मान लिए जब वो प्रोडक्शन हो गई है तभी वो मानी जा रही है कि वो अर्निंग हमारी प्रॉफिट अर्न करने हो गई है, तो हमारा वहाँ पे सेल की ज़रूरत नहीं है, हम उसी टाइम पे उसको, अ, अपने प्रॉफिट में दिखा देंगे। लाइक जैसे कि अगर हमने किसी के लिए, अ, स्पेशल लाइक जैसे, उम, लाइक टेलर टेलर होता है तो टेलर पे हम क्या होती है कि उसकी कॉन्ट्रैक्ट बेस होती है कि हर एक कस्टमर वो जब आती है तब वो उसको कपड़ा दे जाती है और वो सिल देता है। तो जब वो सिल दिया उसने, उसी टाइम पे उसकी वो प्रॉफिट जनरेट करने पे हो गई, उसको अब सेल करने नहीं जाना पड़ेगा क्योंकि उसका पहले से उसका अग्रीमेंट बना हुआ है। तो वो हम जब उसकी प्रॉफिट प्रोडक्शन हो चुकी है तभी उस टाइम पे उसको रिकॉर्ड कर लिया जाएगा एज सोल्ड, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा six accrual concept. Accrual concept क्या होता है कि हमें जिस भी पीरियड का वो एक्सपेंस और इनकम है हमको उसी पीरियड में उसको हमें रिकॉर्ड करना है, ठीक है। तो वो हमारा लाइक एक्रुअल बेसिस वाला होता है जो उस टाइम पे हमें उस रिकॉर्ड करना है। तो इस वेरीफाइबल ऑब्जेक्टिव एविडेंस कॉन्सेप्ट में है कि जो भी हम ट्रांजेक्शन कर रहे हैं, जो भी हम एंट्री कर रहे हैं हमारी accounting इंफॉर्मेशन पे, बुक्स ऑफ अकाउंट में हम रिकॉर्ड कर रहे हैं, उसका एक आइडेंटिटी मतलब एविडेंस एज अ एविडेंस कुछ हमें प्रूफ हो तब उसको हम रिकॉर्ड करना है। लाइक जब हम कोई ट्रांजेक्शन करते हैं बेसिस में तो हमारे बिल्स बने हुए होते हैं, तो उस हिसाब से हम उसकी रिकॉर्डिंग कर लेते हैं। बस इसमें कुछ के कुछ एक्सेप्शन है जिसमें हम ये फॉलो नहीं होता, लाइक डेप्रिसिएशन हो गया, डाउटफुल डेब्ट्स की प्रोविज़न बनाना, कुछ रिजर्व्स हम बनाते हैं, प्रोविजंस बनाते हैं, तो वो सारी चीज़ें यहाँ पे फॉलो नहीं होती हैं। क्योंकि क्योंकि हम वो एक एजम्पशन हम लेके चलते हैं कि एस्टिमेट में लेके चलते हैं कि आगे जाके हमारे जो डेटर्स है वो इतना इतना परसेंट मुझे लॉस हो जाएगा, बैड डेब्ट हो जाएगा, ठीक है। तो वो हमारे वहाँ पे हमारे कोई एविडेंस नहीं होता है हमें प्रूफ के लिए। फिर उसके बाद कॉस्ट कॉन्सेप्ट होता है कि अगर हम कोई एसेट परचेज कर रहे हैं तो उसको हम कॉस्ट पे रिकॉर्ड करेंगे, ठीक है। उसकी हम कोई और नोशनल कॉस्ट पे हम उसको रिकॉर्ड नहीं करेंगे, जो हम उसको पे कर रहे हैं उसी पे हम उसको रिकॉर्ड करेंगे। और इसमें हमारी इंस्टॉलेशन कॉस्ट भी हमारी इंक्लूड होती है, या फिर उसको अक्वायर करने के लिए कोई भी अदर कॉस्ट हम दे रहे हैं तो उस कॉस्ट में price of price of asset की में ऐड एड अप हो जाएगा वो। फिर उसके बाद हमारा accounting पीरियड कॉन्सेप्ट कि लाइक पहले भी मैंने बताया था गोइंग कॉन्सेप्ट में कॉन्सेप्ट कॉन्सेप्ट में कि हमारी जो बिज़नेस है, हम ये लेके चलते हैं कि जो हमारी बिज़नेस सेटअप हम कर रहे हैं वो हमारी सालों साल चलेगी, ठीक है। तो वो सालों साल चलेगी इसलिए हम क्या करते हैं कि उसकी जो accounting होती है हम हर एक पीरियड की अलग-अलग हम एक ईयर को हम लेके चलते हैं, उसकी accounting करते हैं, फिर उसके बाद हम नेक्स्ट पीरियड की अलग accounting करते हैं। तो हम एक पीरियड का accounting कॉन्सेप्ट लेके चलते हैं। फिर उसके बाद मैचिंग कॉन्सेप्ट। मैचिंग कॉन्सेप्ट है कि हर एक पीरियड पे उस साल की जितनी भी हमारी रेवेन्यूज़ है उससे रिलेटेड हमारे जो एक्सपेंसेस हो रहे हैं वो भी हमें उसी साल रिकॉर्ड करने हैं। लाइक जैसे कि अगर हम कोई रेवेन्यू जनरेट करना चाह रहे हैं, कोई प्रॉफिट हमें अर्न हो रही है, तो उसके पीछे कुछ एक्सपेंसेस भी होते हैं, तो उस एक्सपेंसेस को भी हमें रिकॉर्ड करना है। तो ये हमारा मैचिंग कॉन्सेप्ट कहता है कि रेवेन्यूज़ के साथ साथ उसके मैचिंग एक्सपेंसेस भी हमें रिकॉर्ड करने हैं। तो फर्स्ट स्टेप होता है कि हमें रेवेन्यूज़ मेजर करने हैं, और रेवेन्यूज़ मेजर हम कैसे करते हैं, हम एक्रुअल कॉन्सेप्ट फॉलो करके हम रेवेन्यूज़ मेजर करते हैं। फिर उसके बाद उससे रिलेटेड हम एक्सपेंसेस मेजर करते हैं कि उस रेवेन्यू को अर्न करने के लिए हमें क्या एक्सपेंस पड़ा है, क्या हमें अपॉर्चुनिटी कॉस्ट होती है, सेक्रीफाइसेस हमने किए हैं उसको बनाने के लिए तो वो होते हैं, कुछ हमने उस अर्न को उसको अर्न करने के लिए हमने कुछ कॉस्ट लगाई है वो भी होते हैं, तो उनको भी हमें रिकॉर्ड करना है। सो, ये हमारे accounting कॉन्सेप्ट्स हो गए हमारे। अब उसके बाद है हमारा accounting conventions. ये हमारे कुछ सेट ऑफ रूल्स है जो कि हर बिजनेसमैन को ध्यान में लेके चलने हैं, हर कंपनी को ध्यान में रखना है कि पहला कन्वेंशन ऑफ कंसिस्टेंसी, कि जो भी वो, अ, रूल्स फॉलो कर रहा है, ठीक है, अपने accounting इंफॉर्मेशन को बनाने में जो भी मेथड्स फॉलो कर रहा है, जो भी प्रोसीड्योर्स फॉलो कर रहा है, रूल्स मेथड्स प्रोसीड्योर्स वो फॉलो कर रहा है अपने अकाउंट्स को बनाने में, उसी को वो सालों साल हमेशा हर साल वो वही चीज़ फॉलो करे, ठीक है। तो ये हमारा कन्वेंशन ऑफ कंसिस्टेंसी है। लाइक अगर वो कोई मेथड ऑफ डेप्रिसिएशन फॉलो कर रहा है तो वो उसी को ही फॉलो करे आगे भी। तो और अगर वो कभी बाय चांस वैसे तो कन्वेंशन ऑफ कंसिस्टेंसी उसी को ही फॉलो करना है हमें हमेशा, पर ये हमें ये नहीं कहता कि तुम कभी चेंज कर ही नहीं सकते। तुम चेंज कर सकते हो और चेंज कर रहे हो अगर, तो तुम्हें अपने उसका डिस्क्लोज करना पड़ता है अपने रिपोर्ट्स, जब तुम रिपोर्ट फॉर मतलब रिपोर्ट तुम दे रहे हो लोगों को, उसमें तुम्हें नोट्स में बताना पड़ता है कि तुमने अपनी जो change method of method rule या कुछ भी प्रोसीड्योर तुमने चेंज किया accounting के रिलेटेड, तो उसको तुम्हें डिस्क्लोज करना है, ठीक है। फिर उसके बाद हमारा है, अच्छा, तो ये क्या एडवांटेज देता है कि तुमने कंसिस्टेंसी बनाए रखने रखी है, तो तुम जिस सेम रूल है, सेम फॉलो, तुम same procedure and methods follow कर रहे हो, तो उन ईयर्स का तुम कंपेयर कर सकते हो, इंट्रा फर्म कंपैरिजन कर सकते हो एक ईयर का दूसरे ईयर से। पर अगर तुमने कहीं बीच में चेंज किया है उस मेथड को, तो वहाँ पे मुश्किल हो जाता है कंपेयर करना, ठीक है। फिर उसके बाद inter firm comparison are made possible कि दूसरे हम दूसरे इंडस्ट्रीज से भी हम कंपेयर कर सकते हैं जो कि हमारे सेम मेथड्स यूज़ कर रहे हो, उनसे हम कंपेयर कर सकते हैं। फिर उसके बाद हमारा convention of conservatism. Convention of conservatism में क्या होता है कि हम, ये एक पॉलिसी है जो कि हम प्लेइंग सेफ, कि हम सेफ प्ले कर रहे हैं ये दिखाता है। लाइक हमें ये बोलता है कि हर एक बिजनेस में तुम जो भी लॉस इन फ्यूचर होने वाले हैं, जिस साल जिस साल में, जिस साल के लॉसेस के, मतलब जिस साल के ईयर के वजह से इन फ्यूचर कुछ लॉसेस होने वाले हैं, उसको हम पहले से कंसिडर कर लेते हैं। सबसे अच्छा एग्जांपल है यहाँ पे कि हमारे जो डेटर्स हैं वो आगे जाके इन फ्यूचर जिस साल के वो डेटर्स हैं उस साल पे तो वो बैड डेब्ट्स नहीं करेंगे ना, वो कुछ टाइम बाद ही बताएँगे कि हम अब दे नहीं सकते या वो नहीं देंगे, ठीक है। तो बाद में जाके वो बैड डेब्ट होंगे, तो हम पहले से जिस साल में हमारा डेटर है उसी साल में हम उसको प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स बना लेते हैं। क्यों बना लेते हैं हम? इसी की वजह से, कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिव की वजह से, कंजर्वेटिज्म की वजह से कि हमें जो इन फ्यूचर में लॉसेज होने वाली है उसको हम पहले से एंटिसिपेट करके चलेंगे, प्रोविजंस बना के चलेंगे लॉसेस के, पर प्रॉफिट्स के हम नहीं बनाएँगे, क्योंकि प्रॉफिट्स तो वो जब होगा तब हमें अर्निंग होगी, पर अगर वो लॉस हो गया तो उससे हमारी अफेक्ट पड़ जाएगी बिजनेस की प्रॉफिट में, है ना, तो आगे जाके ज़्यादा लॉस हो सकता है। तो इसीलिए हम उसको साल साल में ही बना के चलते हैं।
कि सेफ प्ले करने के लिए, ठीक है। तो हम प्रॉफिट्स का एंटिसिपेट नहीं करते, हम लॉसेस को पहले से मान के चलते हैं। तो ये हमारा कन्वेंशन ऑफ कंजर्वेटिज्म है। फिर उसके बाद थर्ड है हमारा कन्वेंशन ऑफ फुल डिस्क्लोजर। अभी जो कंसिस्टेंसी पे आया था उसमें मैंने बताया था कि अगर तुम चेंज कर रहे हो कुछ तो वो तुम्हें डिस्क्लोज करना पड़ता है। तो कन्वेंशन ऑफ फुल डिस्क्लोजर भी वैसा ही है कि अगर तुम्हारी कुछ फैक्ट्स हैं, मटेरियल फैक्ट्स हैं जो कि तुमने अपने accounting स्टेटमेंट accounting में की है जो कि थर्ड पार्टी को पता होनी चाहिए, तो वो तुम्हें डिस्क्लोज करना पड़ेगा। अगर वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि थर्ड पार्टी जो भी इस accounting स्टेटमेंट को पढ़ रहा है उसको पता होनी चाहिए, तो वो तुम्हें डिस्क्लोज करनी है। और अगर वो मटेरियल फैक्ट नहीं है और तुमने उसको डिस्क्लोज नहीं किया तो चलेगा। देन उसके बाद हमारा फोर्थ कन्वेंशन भी है जो कि हमारा कन्वेंशन ऑफ मटेरियलिटी है कि हम कन्वेंशन ऑफ मटेरियलिटी में हम, हम बिज़नेस में जो भी हमारी कुछ ट्रांजैक्शन होती हैं जो कि हमारी अनइम्पॉर्टेंट होती है, हमारी बिज़नेस के लिए रिलेटेड, हमारे बिज़नेस से ज़्यादा रिलेटेड नहीं होती है और इम्पॉर्टेंट भी नहीं होती है, तो उसको हम इन्फो उसको हमें रिकॉर्ड करना ज़रूरी नहीं है। लाइक जैसे कि एग्ज़ाम्पल कि जब हम ट्रांजैक्शन करते हैं तो हम पैसों पैसे इन पैसे वाली जो टर्म्स होती हैं उनको हम रिकॉर्ड नहीं करते, हम एक रुपये ज़्यादा कर देते हैं, एक रुपये कम कर देते हैं, तो वो हमारी इम्पोर्टेंट नहीं है, ठीक है। तो इसीलिए और, अम, और जैसे हमारी लाइक अगर हमारी कोई बिज़नेस के लिए इन्वेस्टर्स वगैरह आए हैं, ठीक है, और जो हमारी बिज़नेस है उसमें कैंटीन फैसिलिटीज़ नहीं है, तो हमने उसको बाहर से हमने उसमें जितना भी चाय पानी का नाश्ता का खर्चा बैठा है तो वो हमने बाहर से करवाया है, हमारी अंदर कैंटीन नहीं है, तो वो जो खर्चा है वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट नहीं है हमारे बिज़नेस से, ठीक है, तो उसको हम ना भी दिखाएँ तो चलेगा। पर अगर वो हमारी कैंटीन फैसिलिटी होती है हमारे बिज़नेस के अंदर ही, तो फिर हम उसमें उस कैंटीन के खर्चे में उसको हम फिर जोड़ते, ठीक है, क्योंकि हमारी कैंटीन हमारी बिज़नेस की सर्विसेज में ही आती है, ठीक है। तो वो ये हमारा कन्वेंशन ऑफ मटेरियलिटी है। ये हमारी किस पे बेसिस होती है, हमारी जजमेंट पे बेसिस होती है कि जो हमारा जो ट्रांजेक्शन हो रहा है उसका नेचर और साइज़ क्या है, जो ट्रांजेक्शन हो रहा है और उसका जो इफ़ेक्ट है हमारे बिजनेस पे वो उस पे क्या है। तो ये जजमेंट पे हम इसको कन्वेंशन ऑफ मटेरियल को फॉलो करते हैं।
सो फर्स्ट चैप्टर हो गया है हमारा हमारा। So thank you for watching and अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और कमेंट करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि उनको भी हेल्प हो सके। और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें क्योंकि ये आपका फ़र्स्ट semester है तो आगे भी आपको ज़रूरत होगी और आगे भी मैं ऐसी वीडियोस डालती रहूँगी। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें अगर आपको अच्छा लगा हो तो। और आप अगर कोई प्रॉब्लम है, डाउट है, कुछ सजेशंस देना है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हो। Thank you for watching.